हेलो दोस्तों तो आगत है आज फिर से आपका हमारे यूटुब चानल डिके लेप्ट इंट स्वेल में दोस्तों आज हम बात करेंगे क्यूरी केसिट के बारे में क्यूरी केसिट क्या होता है क्यूरी केसिट बंडने से क्या क्या परिसानिया होती है विडियो को लाइक कर देज़े और हमारे चैनल को सस्क्राइब कर देज़े हर दोना बिलकुल ना भूले ताकि हमारे आने वाली वीडियो को नोठिफिकेशन आपको मिला रहा है चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हाले हम जानेंगे यूरीकेसिड क्या होता है यूरीकेसिड हमारे बाड़ी का वेस्ट फ्रोड़क्ट होता है जो प्यूरीन नाम के केमिकल के ब्रेक डम से बनता है यह जो प्यूरीन है चोटे-चोटे टुकड़े में तूड़ जाता है तो यूरीकेसिड में कनवार हो जाता है और फिर यूरीकेसिड ब्लोड में प्रिजर्ब हो जाता है और जब यह ब्लोड फिल्टर होने के लिए केड़नी में जाता है तो तो केड़नी क्या करता है यह Uric acid को blood से filter कर देता है जितना हो सकता होता है उतना रख लेता है बाकी urine के थूँ बाहर कर देता है Uric acid को हमारा kidney Uric acid क्या होता है जब ज़्यादा मात्रा में हमारे body में हो जाएगा तो तो Uric acid, Uric crystal में convert हो जाता है जो हमारे body के joint में deposit हो जाएगा कि या फिर क्या होता है कि रिष्टल के रूप में कीड़नी में डिकोजित हो जाएगा जिससे किड़नी स्ट्न होने derived होते हैं है ऐसरे सायंस सिम्टम्स हैं अब हम जानेंगे यूकुंट बढ़ने क्या क्या लर्श्यों होते हैं ये किसिट बढ़ता है तो क्या---क दिख्रते होती है तो आब हमें टेस्ट करना inheritance पैरों और हाथ के उंगलिएं में चुफन वाला दर्ध हो रहा हो या फिर एरियों और भूंतने में दर्ध हो रहा हो या फिर चलने में तर्लीफ हो रही हो या फिर पेर के जयान में swelling आना सर्फब सारे सैंड़ सिम्विटम्स होते हैं इसके जिस से मैं पता लगता है कि हमारा Yodakacid Bogdow हुआ है अभी किया होता है कि हमारे इंगलियों में swelling आ जाती है पेर के जयान में swelling आ जाता है अगर ऐसी प्राब्लम आपको हो रही हो तो यूरीक एसी टेस्ट ज़रूर करा है तो यह ले हम जानेंगे इसके नार्मर रेंज कि यूरीक एसीड हमारे बॉडी में कितने मात्रा में होना चाहिए यूरीक एसीड का नार्मर रेंज 3.0 से 7.0 एमजी पर डियल होता है 3.0 से 7.0 के बीस में हमारे होना चाहिए अगर इससे ज्यादा है तो इसका मतलब मारे इसीड बड़ा हुआ है अब हम जानेंगे इसीड बढ़ने पे हमए क्या क्या नहीं खाना चाहिए यूजिक एसिट बंडे पर हमें डाले नहीं खानी चीए लोग मस्रूम की सब्सक्राइब बहुत जादे खाता है तो ध्याद है यूजिक एसिट बंडे मस्रूम बिल्कुल नहीं खाना और मीट वगारा तो बिल्कुल छुणा ही नहीं है यह सब साथ चीज़े बरतावा पर है तो हम जानेंगे हैंम्हें क्या कहना चाहिए यूजिक एसिट बंडियो पर जिससे हमारे यूजिक एसिट लोगल कं अगर्षाय। जिससे हमारा नीवु हो गया, फ्रटे फरल हो गये हैं, फ्रटे सब्जियां हो गयें और नीवु पानी हो गया, यह सब चीछ के ज्यदा सिमन करना चाहिए two vitamin C ज्यादे मात्रा मेरे ना चाहिए, जिससे हमारा uric acid डेवल कम होता है ज़तना ज़िए ज्यादल में पानी पहना चाहिए जिससे ए्यूरीन के रास्त्त वायवर वाले चीज़ जादा खाना चाहिए है कि इसमें क्यों होता है कि यह अपने साथ यूरीकेसिट को टेस्ट करके बाहर कर देता है जिससे हमारे यूरीकेसिट अस्तर घटता है तर ज्यादा बड़ा हुआ तो इससों कम करने बहुत ज्यादा मदद करता है है अगर यह वीडियो आपको परसंद आई हो तो फ्रीज लाइक किजिए सब्सक्राइब फ्रीज शेयर किजिए और प्यारा सा कामेंटर के बटाएए कैसे लेख है हमारी वीडियो आपको अध्यू